Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं sushil kumar और आप देख रहे हैं dilli dastak और आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, साल 2019 कुछ फिल्मों के लिए बहुत अच्छा रहा और कुछ फिल्मों के लिए काफी खराब भी रहा। इनमें से काफी फिल्में ऐसी थी जो बड़े-बड़े बैनर तले बनी। इनमें से एक से एक बड़े कलाकार या किसी बड़े स्टार के बेटे या बेटी ने भी काम किया। इन फिल्मों का ना तो सर था, ना ही हाथ, ना पैर। ये फिल्म बस बिना लॉजिक और बिना कहानी के बनी, जिनमें बस आइटम नंबर, बड़े-बड़े सेट, कुछ अच्छे डिजाइनर के डिजाइन किए हुए कपड़े और कुछ अच्छा मेकअप करके कुछ नई लड़कियों को स्क्रीन पर उतार दिया गया। और हाँ, इन्हीं की वजह से इन फिल्मों ने पैसा भी कमाया। हम पब्लिक के साथ हर हफ्ते कुछ ऐसा ही धोखा होता है कि ट्रेलर कुछ और होता है और फिल्म एक नंबर की बंडल निकलती है, क्योंकि ऐसी फिल्मों का प्रमोशन कुछ ऐसे जोरों शोरों से होता है कि पब्लिक मजबूर हो जाती है कि इन फिल्मों को थिएटर में जाकर देखे। पर उन फिल्मों का क्या जो एक बड़े ही बेहतरीन कंटेंट, स्टोरी, स्टार कास्ट और डायरेक्शन के साथ रिलीज हुई। इन्हीं फिल्मों के बारे में आज हम बात करेंगे जो हमारे दिल और दिमाग पर साल 2019 में कुछ ऐसी छाप छोड़ गई कि ये फिल्में सालों साल हमें याद रहेंगी। हमारी अब से यही कोशिश रहेगी कि बॉलीवुड की कुछ ऐसी ही फिल्मों को आपके सामने हमेशा रखा जाए जो बड़े-बड़े बैनर तले बनी फिल्मों के पीछे कहीं छुप जाती हैं। आइए बात करते हैं कुछ ऐसी ही मोस्ट अंडररेटेड फिल्मों की। आज की हमारी पहली फिल्म जो 1 मार्च 2019 को रिलीज हुई थी, जिसका नाम था सोनचिड़िया, जो कि डायरेक्टर अभिषेक चौबे के निर्देशन में बनी थी। एक ऐसी एक्शन ड्रामा फिल्म थी जो अपने बेहतरीन कहानी और दमदार स्टार कास्ट के चलते हिंदी सिनेमा को एक लेवल पर लेकर जाती है। इस फिल्म की कहानी मध्य प्रदेश के मुरैना जिले के डकैतों के बारे में है। सुशांत सिंह राजपूत ने जिम्मा लिया है कि एक छोटी जाति की लड़की जिसका बलात्कार हो जाता है उसे हॉस्पिटल पहुंचाना है और इसी के खिलाफ उसके गैंग के बाकी साथी भी उसके खिलाफ हो जाते हैं और यहां तक कि पुलिस जो इन सब का एनकाउंटर करना भी चाहती है। कहानी में और भी बहुत कुछ है, जैसे समाज की कुरीतियों को दर्शाया गया है, धर्म, छुआछूत, जात पात। फिल्म में अपने अभिनय का लोहा मनवाने वाले कलाकार जैसे रणवीर शौर्य, सुशांत सिंह राजपूत, भूमि पेडनेकर फिल्म को बेहद ही दमदार और रियलिस्टिक बनाती हैं। क्योंकि फिल्म लुका छुपी के साथ रिलीज हुई थी तो बस ग्लैमर, डांसेस, फैशन, गाने ना होने की वजह से चल नहीं पाई। हमारी दूसरी फिल्म जो 21 मार्च 2019 को रिलीज हुई थी, मर्द को दर्द नहीं होता। यह फिल्म भी अपने बेहद अलग कंटेंट्स, स्टोरी, एक्शन और एक्टिंग के साथ आई। फिल्म में डेब्यू किया था भाग्यश्री के बेटे अभिमन्यु दसानी ने। इस फिल्म में हीरो को चाहे तो आप उसे एक बीमारी बोलिए या गिफ्ट, जिसके चलते आप उसे कितना भी मारिए, पीटिए, चीर फाड़ कुछ भी कर दीजिए, पर उसे दर्द नहीं होता। इस बीमारी के चलते हीरो का पूरा का पूरा बचपन घर में ही निकल जाता है और उसका एक सपना है कि वो एक परफेक्ट मार्शल आर्ट एक्सपर्ट बने, जो वो बन भी जाता है। उसे अपने एक गुरु जैसा बनना है जो 100 आदमियों से अकेला लड़ सकता है। पर कहानी बाद में कुछ नया मोड़ लेती है, जिसके लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी। फिल्म की सबसे बड़ी खासियत है इसका एक्शन। अभिमन्यु ने बेहद सटीक तरीके से हर एक एक्शन फॉर्म को अंजाम दिया है, जिसे देखकर टाइगर श्रॉफ भी पानी मांगेंगे। आप इस फिल्म को बिल्कुल मिस ना करें। इसी कैटेगरी में एक फिल्म और है जो 8 मार्च 2019 को रिलीज हुई थी और फिल्म का नाम था बदला। यह फिल्म एक बेहद रोमांच और नए तरीके की सस्पेंस थ्रिलर मूवी थी। फिल्म की स्टोरी, स्क्रीन प्ले, अमिताभ बच्चन और तापसी की एक्टिंग ने फिल्म को और दमदार बना दिया। फिल्म में अमृता सिंह के बेटे की मौत हो जाती है। यह मौत एक एक्सीडेंट है या मर्डर, फिल्म में यही दिखाया गया है। स्टोरी कभी आगे जाती है, कभी पीछे, कभी ऊपर, कभी नीचे, पर यह फिल्म आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करती, बल्कि यह फिल्म आपको सीट से बांध कर रखती है। और हमारी चौथी फिल्म है जो 29 मार्च 2019 को रिलीज हुई और फिल्म का नाम है गॉन केश। यह फिल्म एक ऐसी लड़की के बारे में है जिसको एक बीमारी है जिसके चलते उसके बाल स्कूल टाइम से ही झड़ने लग जाते हैं, जिसका काफी मजाक भी बनाया जाता है। एक गरीब परिवार से लड़की और उसके माता-पिता उसका कैसे और किन परिस्थितियों में उसका इलाज करवाते हैं और माता-पिता के बीच के रिश्ते को कितनी बखूबी से दिखाया गया है। साथ ही साथ उसकी शादी की चिंता भी फिल्म में दिखाई गई है, कैसे जब वो लड़की अपने ही डर को खत्म करके अपने कॉन्फिडेंस से सबका दिल जीत लेती है। ये फिल्म भी आप बिल्कुल मिस ना करें। और हमारी पांचवी फिल्म है जो 12 अप्रैल 2019 को रिलीज हुई थी, द ताशकंद फाइल। इस फिल्म में सभी वेटरन एक्टर थे जो अपनी एक्टिंग में माहिर भी हैं। फिल्म भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के बारे में है और उनके मर्डर के बारे में है, जिनकी मौत रूस के एक शहर ताशकंद में हुई थी और उनकी मौत एक रहस्य बनकर रह गई थी। इसी फिल्म में उनकी मौत की गुत्थी को सुलझाने की कोशिश की गई है और सरकार के एक घिनौने चेहरे को भी दिखाया गया है। यह फिल्म कलंक के साथ रिलीज हुई थी तो कलंक तो कलंक साबित हुई, पर यह फिल्म कहीं छुपकर रह गई। और हमारी छठी फिल्म जो 14 जून 2019 को रिलीज हुई थी, फिल्म का नाम है गेम ओवर। यह फिल्म जाने कैसे दर्शकों को देखने को नहीं मिल पाई। इस कंटेंट स्टोरी किसी भी हॉलीवुड मूवी को टक्कर दे सकता है। एक्टर तापसी एक गेम डिजाइनर हैं जो एक मेंटल डिसऑर्डर से सफर कर रही हैं और साथ ही साथ उनका एक पास्ट भी जुड़ा हुआ है जिसके चलते उन्हें अंधेरे से बहुत डर लगता है। फिल्म में नया मोड़ जब आता है जब एक सीरियल किलर उनके घर में घुस जाता है। आप इस फिल्म को बिल्कुल भी मिस ना करें। हमारी सातवीं फिल्म जो 13 सितंबर 2019 को रिलीज हुई थी, जिसका नाम है section 375। हमारे देश के कानून को कैसे तोड़ा मरोड़ा जा सकता है या उसका कैसे गलत इस्तेमाल किया जा सकता है, यह फिल्म में दिखाया गया है। काफी अरसे के बाद अक्षय खन्ना पर्दे पर नजर आए और अपनी दमदार एक्टिंग से फिर छाप छोड़ गए। कहानी एक कोर्ट रूम ड्रामा है जो बेहद रोमांचक तरीके से पेश की गई है। कहानी में बलात्कार के केस को दिखाया गया है जिसमें एक फिल्म डायरेक्टर के ऊपर आरोप है कि उसने अपने ही असिस्टेंट के साथ रेप किया है। आप इस फिल्म को बिल्कुल ना छोड़ें। और आज की हमारी आखिरी फिल्म है जो 18 अक्टूबर 2019 को रिलीज हुई थी और फिल्म का नाम है लाल कप्तान। हमने कई बदला लेने वाली फिल्में देखी होंगी, पर बदले की भावना कितनी गहरी हो सकती है वो इस फिल्म में दिखाया गया है। बदला लेने की कहानी को ऐसे पेश किया गया है कि यकीन ही नहीं होता।
फिल्म देखने के बाद मुझे पूरा यकीन था कि यह फिल्म पक्का ऑस्कर में जाएगी, पर ऐसा हुआ नहीं। सैफ अली खान की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। दिन ब दिन उनकी एक्टिंग में निखार ला रहे सैफ को सलाम। अपनी बेहद दमदार एक्टिंग का लोहा मनवाने वाले सैफ ने फिल्म में जान डाली है। इससे पहले हम सेक्रेड गेम वन और टू दोनों देख चुके हैं, वहां भी सैफ ने बड़ी ही शानदार एक्टिंग की है। आप इस फिल्म को बिल्कुल भी ना छोड़ें और इसी तरह आप हमारे साथ और भी फिल्मों के रिव्यू जानने के लिए जुड़े रहिए। आपसे जल्द मुलाकात होगी और आप तब तक देखते रहिए दिल्ली दस्तक। आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।